Jai Sai Ram everyone, welcome to मेरे साई। आशा करती हूँ बाबा की कृपा से आप सब बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। आज आप सभी को बताऊंगी कि साईं बाबा के चमत्कारी 5 दिन वाला पूजा KAISE KIYA JATA HAI और क्यों करते हैं हम ये पूजा। देखिए, ये जो पूजा है ना बहुत पावरफुल है और इस पूजा को हम जनरली अपने विश फुलफिलमेंट के लिए ही करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आपके मन में कोई ख़ास मनोकामना है और चाहे वो जॉब रिलेटेड हो, शादी से रिलेटेड हो, एग्ज़ाम रिलेटेड हो, प्रमोशन रिलेटेड हो, कोई भी मनोकामना, ठीक है, जो आप, अ, चाहते हैं कि वो पूरा हो, तो आप ये पूजा कर सकते हैं। ये पूजा आप खुद के लिए तो कर ही सकते हैं, किसी के लिए भी कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आपके पति को प्रमोशन नहीं मिल रहा है तो उनके बिहाफ में आप ये पूजा कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, आपके बेटे को अच्छे कॉलेज में एडमिशन नहीं मिल रहा है तो आप अपने बेटे के बिहाफ में ये पूजा कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, आपकी बहन की शादी नहीं हो रही है या फिर आपके भाई का शादी नहीं हो रहा, तो उनके बिहाफ में आप ये पूजा कर सकते हैं, ठीक है। ये जो पूजा है ना, ये आपको 5 दिन तक रेगुलरली करना पड़ेगा, बीच में आप ब्रेक नहीं लगा सकते। आई रिपीट, ये पूजा आपको 5 दिन रेगुलरली करना पड़ेगा, बीच में आप ब्रेक नहीं लगा सकते। ये पूजा आप किसी भी दिन से स्टार्ट कर सकते हैं, पर प्रेफर कीजिए थर्सडे से ही ये पूजा आप शुरू करें। फॉर एग्जाम्पल, थर्सडे से अगर ये पूजा आप स्टार्ट करते हैं तो मंडे तक ये पूजा आपको करना पड़ेगा। काउंट करके देख लीजिए, Thursday to Monday makes it 5 days. Clear? ये पूजा आप सुबह या शाम को कर सकते हैं, पर मेक श्योर अगर ये पूजा आप सुबह स्टार्ट कर रहे हैं तो 5 दिन तक सुबह को ही कीजिए। अगर ये पूजा आप शाम को कर रहे हैं तो 5 दिन तक शाम को ही ये पूजा कीजिए, ठीक है। बाबा के सामने अपनी मनोकामनाएं, ठीक है, रखिए। बाबा के चरणों में आप अपनी मन की इच्छा रखिए और बताइए कि बाबा ये 5 दिन वाला जो पूजा है मैं इसीलिए कर रही हूँ ताकि मेरा सो एंड सो जो मनोकामना है वो पूरी हो, ठीक है। और अपनी मनोकामनाएं बाबा के चरणों में सौंप के आपको जलाने हैं 5 दिए, 5 दिए, ठीक है। अब मुझे पता है आप सभी के मन में ये भी सवाल आएगा कि दिया वही यूज़ करूँ कि नया यूज़ करूँ, कौन सा तेल यूज़ करूँ। तो देखिए, अगर आप चाहते हैं कि 5 दिन आप नए सेट ऑफ दियाज यूज कर, यूज़ करेंगे तो आप कर सकते हैं, ठीक है। 5 दिन 5 नया सेट ऑफ दियाज अगर आप यूज़ करना चाहें तो आप कर सकते हैं, नहीं तो आप जो 5 सेट ऑफ दिया पहले दिन यूज़ कर रहे हैं वही आप थ्रू आउट द पूजा यूज़ कर सकते हैं। क्लियर?
रही बात किस आ, तेल से दिया जलाऊं, आप किसी भी तेल से दिया जला सकते हैं। सरसों के तेल का दिया जला सकते हैं, तिल के तेल का दिया जला सकते हैं। अगर आपका मन करे कि आप घी का दिया जलाएंगे, आप वो भी कर सकते हैं, ठीक है। बाबा के चरणों में एक फूल चढ़ाइए और बाबा को एक फल भी चढ़ाइए। पूजा के बाद ये प्रसाद घर के सभी सदस्यों में बांटिए। बाबा का 108 नाम का जाप कीजिए। प्रेम से बाबा की आरती गाइए और खुद को, अपने मनोकामना को, मन की इच्छा को बाबा के चरणों में सौंप दीजिए। ये पूजा 5 दिन का है। 5 दिन पूजा कम, मतलब 5 दिन तक ये पूजा होने के बाद जब आपका पूजा कंप्लीट होता है, आपको इस पूजा के बारे में 5 जन को बताना पड़ता है। दैट्स इट. इससे ज़्यादा और आपको कुछ नहीं करना, ठीक है। तो यही बहुत सिंपल सी विधि है साईं बाबा के 5 दिन के चमत्कारी पूजा का, ठीक है। इससे ज़्यादा कुछ नहीं आपको करना है। बस यही कहूँगी, जब आप ये पूजा कर रहे हैं मन में डाउट रख के मत कीजिएगा। कोई भी पूजा, चाहे वो आप साप्ताह पारायण कहिए, 9 गुरुवार का व्रत कहिए, 9 दिन 9 दिया कहिए, या फिर ये 5 दिन का पूजा ही कहिए, कोई भी पूजा जब आप पूरे दृढ़ विश्वास के साथ करते हैं ना, बाबा पे आप विश्वास रख के ये पूजा करते हैं ना, तो आप देखिएगा आपको इस पूजा का असर समझ में आएगा। फल बाबा जो इस पूजा से आपको फल दे रहे हैं वो आपको समझ में आएगा। पर अगर आप अपने माइंड पे, दिल पे डाउट पाल के ये सब पूजा करेंगे ना, आपको इस पूजा का असर क्या है, बाबा आपको क्या फल दे रहे हैं, आपको समझ नहीं आएगा और आपको यही लगेगा कि ये तो मैंने बेकार किया है, राइट। तो जब भी पूजा करना है दिल से कीजिए, विश्वास के साथ कीजिए। बाबा ना बहुत काइंड है, बहुत सुनते हैं। बाबा से अच्छा लिसनर आपको जग में कहीं नहीं मिलने वाला, कहीं नहीं। बाबा बहुत प्रेम से अपने सभी भक्त को इंडिविजुअल अटेंशन देते हैं, ठीक है। तो आपकी जो भी मन की मुराद है बाबा के चरणों में सौंपिए और ये 5 दिन वाला पूजा करके देखिए। मैं अश्योर करती हूँ आप सभी की मनोकामनाएं बहुत जल्दी पूरी हो जाएगी। बहुत सारे अनुभव है इस 5 दिन चमत साईं बाबा के इस चमत्कारी 5 दिन वाले पूजा को लेकर। बहुत सारे devotees के क्या कहते हैं, विश फुलफिलमेंट होते हैं। तो मैं चाहती हूँ कि आप में से कोई है जो अपना विश फुलफिलमेंट करना चाहते हैं तो आप ये 5 दिन वाला चमत्कारी पूजा कर सकते हैं, ठीक है। तो यही था, बहुत प्यारा सा छोटा सा है, आपको कोई हवन भी नहीं करना पड़ रहा है, ठीक है, ना ही आपको बहुत सारी सामग्री चाहिए, कुछ नहीं चाहिए। मैं जो कहती हूँ बार बार, आज भी कहूँगी, पूजा कीजिए, मन से कीजिए, भाव का अभाव नहीं होना चाहिए, ठीक है। आपके मन के मन में भाव का अभाव नहीं होना चाहिए। साईं पे अपना फ्यूचर सौंप दीजिए, बाकी साईं देख लेंगे, ठीक है। तो मेरे साथ एक बार जयकारा लगाइए, ओम श्री सच्चिदानंद साईनाथ महाराज की जय।